बायो ब्लास्ट में आपका स्वागत है आज की वीडियो में हम समझेंगे कि आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए नीट की प्रिप्रिशन के लिए समझ रहे हैं तो ये स्ट्रेटजी वीडियो 2 है इसके पहले हमने एक वीडियो बनाया था अगर आपने वीडियो देखा है तो अच्छी बात है और नहीं देखा है तो प्लीज उसको देखिए रीजन क्या है उस वीडियो को देखने का रीजन ये है कि आपको ये पता चलेगा कि mistakes कहां होती है ठीक है और ऐसी strategy वीडियो अब आती रहेंगी मैं last year नहीं डाल रहा था लेकिन मुझे लगा कि इस बार डालना चाहिए जब कभी कभी चलता ने सुरुआट यहां से कीए सही तरीके से राष्टे पर पाता पाथ प्रीड़ाए ठीरे जञना सुरूर आपको लग रहा है कि आपकी पढ़ाई तो कर रहे हैं आठ घंटा दस घंटा आप दे रहे हैं लेकिन आप कहां भूम रहे हैं आपको नहीं पता है और तब तक पता चला कि एक जाम जो है दोजार पच्चीश का नजदिक आ गया अभी आप दोजार चोविस मेरे हैं कि समझ रहे हैं न ऐसे इधर से कहानी बनेगी आप कहां जाने आप पता नहीं है कभी-कभी यह पाथ बहुत लंबा हो जाएगा कभी-कभी थोड़ा जल्द आगे चीजें ठीक है पाथ तो रियल वाले यह है यह पाथ है आपका लेकिन आप फालो कौन सा कर रहे हैं ठीक है आप फालो कौन सा कर रहे हैं और अगर यह पाथ फालो नहीं करेंगे तो आप यह पहुंचते पहुंचते रह जाएंगे आप इधर साइड में घुम जाएं कि यह क्या है यह हैं डिस्ट्रैक्शन्स कि क्या है यह डिस्ट्रैक्शन्स थोड़ा सा अगर यह राइटिंग लैग होगी तो कोई टेंशन की बात नहीं है आपको जो दिख रहा है जो आवाज समझ में आ रही है उससे समझें ठीक है कि आपका जो डिस्ट्रैक्शन्स होता है बीच बीच में उसको हमको ट्रैक पे लाना है जैसे वीडियो आएगी और आप वीडियो देखेंगे और आपको लग रहा है कि हमने कुछ बोला और आपको लग रहा है कि आप उस पात पे चल रहा है तो आप तुरंत वापस आईए इमीडियेटली आप इमीडियेटली वापस आईए कहीं पर भी रहिए आप तुरंत वापस आईए अपने पात पर आप कम से कम उस लेवल पर पहुंच जाएं कि आप एक्जाम देने जाएं यहां पर आपको कपकपी नहीं नहीं यह जब की हमको लगया कि आप कि पढ़ाय की चर्म हो रही है किसी तरीके से तो मैं बना दोंगा यह मैं फिल कर लूँगा ठीक है तो जस्ट फालो दे स्ट्रेटजी और यह स्ट्रेटजी ऐसे है कि आपका जो टाइम है और लेस टाइम में आप कैसे चीजों को मैक्सिमाईज कर सकते हैं ठीक है तो बेस्ट वे टो फिनिस यूर प्रिपरेशन इन लिम्टेड टाइम यह कैस इन चीजों को आपको बेस्ट तरीके से लिम्टेड टाइम में जो कि आपका एक साल का डिवरेशन हो या आप 11 लेके चलना है ड्रॉपर है चाहें ट्वेल्थ में हैं यहां पर ड्रॉपर या ट्वेल्थ वाला बच्चा यह इसके लिए एक साल का होगा ताइम ड्यूरेश यह इसी युजना के लिए नहीं सोचना है कि एक साल पहले हम आफ लाइन लेके करते हैं फिर दूसरे साल आफञाईन लेके कर्चे करते हैं फिर तीसरे साल आन दोनों समझ रहे ना पहले साल online तीसरे सान offline और फिर पहला ठीक है दूसरा साल और तीसरा साल जो आएगा आप कहेंगे अब दोनों on plus off दोनों लेके चल रहे हैं यार ये प्लान मत बनाओ ना online लेके चल रहे हैं तो भी प्लान यही होना चाहिए एक साल या दो साल जो भी duration आपका हो जाना चाहिए offline भी है तो भी यही प्लान चलना चाहिए ठीक है समझ रहे हैं और इसके लिए सबसे बेस्ट में क्या है कि सबसे पहले आपको syllabus और pattern सब कुछ एकदम दिमाग में पता होना चाहिए दिमाग में एकदम घुशा रहना चाहिए syllabus तो पता ही आपको लगता है कि में उपड़ी नजर होनी चाहिए एकदम पैनी नजर जिसको कहते हैं कहते हैं जैसे कुछ बच्चे होते हैं क्लास में किसी के ऊपर क्रश रहता है टीचर के उपर भी करस आता है लोह का ठीक है बच्चों बच्चे एक दूसरे के ऊपर प्रस रहता है जो भी आप समझ क्यों नहीं देखे या आपने पैटर्न को एनलाइज नहीं किया या आपने कुछ चीज नहीं पढ़ी तो आपका दिमाग उदास रहना चाहिए तब इस में पर्फिल होगा कि आप रियल में रिप्रेशन कर रहे हैं समझ में आया बात तो यह एक तरीका है चीजों को करने का अभी हम आगे पढ़ रहे हैं कैसे हम लिमित करेंगे ठीक है सो जो प्लान है न कि आप टाइम duration में एक साल के time duration में और limited time में ठीक है कैसे चीजों को complete करेंगे तो यह formula है मेरा बनाया हुआ है ठीक है formula और यह बहुत effective है बहुत effective है अगर आप सही से follow करते हैं तो ठीक है if you follow ठीक है अगर नहीं follow करेंगे तब तो कोई बात ही नहीं भाई formula है 2 is to 2 is to 1 का ठीक है 2 is to 2 is to 1 का मतलब जितना भी आप पढ़ाई करते हैं in general उसका दो पार्ट जो है आपके physics में जाना चाहिए और दो पार्ट जो है आपके chemistry में जाना चाहिए ठीक है और एक जो है अपके biology में जाना चाहिए एक second ऐसे कि एकसे के और लूजी तयार है तो उसकेड़ परशानी रहती है वह अपने एक और्डींग आप एड़ेस्ट कर लीजिए लेकिन फार्मूला यहीं होना चाहिए तो कि जो बच्चे मात खाते हैं सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा बच्चे मात इनहीं दोनों में से खाते हैं बाइलोजी तो आपको लगता है कि आसान है तो आप उसके उपर फोकस ही नहीं करते हो ठीक है और इफेक्टिव जो इस्टेडी टाइम है आपका नीट अगर आप धंग से क्वालिफाई करना चाहते हैं तो आठ से दस घंटे अगर दो साल का आपका टाइम पिरियड है तब कर लें तो रेगुलर यह आठ से दस घंटे का इफेक्टिव स्टेडी होना चाहिए फेक्टिव कि एफेक्टिव अगर इफेक्टिव नहीं है तो कोई मिलिंग नहीं आप दस घंटे केवल किताब लेके बैठें दो चैप्टर दो पन्ना कभी-कभी ऐसा होता हम देखें ब खोल के बैठें फिर उसी में 5 मिनट पढ़े दूलाइन पढ़े समझे थोड़ा बहुत तब तक फिर पता चला की मैसेज पर बात चल रही है तो नहीं होगा फोकस बहुत जरूरी है इसलिए ठीक है यह आपके दिमाग की बत्ती जो है जलाएगा कि इसके लिए कैसे आप चीजों को करेंगे इसमें जो रिस्ओर्सस है उसको आपको लिमिट करना पड़ेगा आपको PDF कटर नहीं बनना है ठीक है PDF collector नहीं बनना है आज कल चल रहा है इसके लिए मैं एक और वीडियो बना रहा हूं रिमाइंडर कॉल के लिए लेकिन यह चल रहा है आप लोग जो है YouTube पे जाते हैं ठीक है फिर सबके चैनल को जोइन कर लेते हैं इसपेसली आज कल टेंड में देखा है पहले भी रहता है YouTube पे followers बढ़ाने के लिए और चीजों के लिए मतलब क्या क्या किया जा रहा है आप लोग पता है आप लोग इतने वाइस हैं लेकिन उसका यूज नहीं करते हैं ठीक है आप क्लास देखते समय क्लास से ज्यादा बीजी कहां रहते हैं कमेंटिंग में और कुछ भी कमेंट हैं तो फिर नहीं नहीं करने आपके पास самое और सब कोचिंग जो है goरी सोर्स अ स Sc करती है उनका इसा करते हैं और यों अलामा जो जो को इनbons और वहीं चीज आपको बताई जाती है इसलिए रिसोर्स को आपको लिमिट करना आप हजार चीज को हजार लोगों के नोट को कलेक्ट करके रखने से कुछ नहीं होना है और एक प्लान जो आपके लिए काम करना शुरू कर दिया आपको लग रहा है कि इस तरीके से आपकी हैने से प्लान को change नहीं करना है सब आप पढ़ाही रात में कर पाते हैं रात में बहुत इफेक्टिव पढ़ाही होती है दोसे तीन बज़ी तक आपकी ता आप यहेंकरिए लेकिन दोसे तीन बज़ी तक पढ़ने के बाद आप सोने काका काम जो 7-8 घंटे ही रखी है ऐसा करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है more than enough time है clear है so यह यह फार्मूला follow करना आपकी 10 घंटे के गर पढ़ाई है यार स्वारी ऊपर चला जा रहा है पता नहीं कैसे आपकी अगर 10 घंटे की पढ़ाई है suppose एक सेकेंट ठीक है सो 10 घंटे की एखें व्याय दिस इभाइव now following यहां बता है यह दो गंटे का दो सीन है तो डस घंटे में आपका मानली टूटल पढ़ाई दस घंटे की तो तो घंट क्या हो जाएगा चारफं लुकुत अब कि लीजी है और जैसे आपका टाइम इसने बढ़ता है तो आप उसी के लिए सबसे बड़ा यही ब्लंडर करते हैं पूरी पढ़ाई में सबसे ज्यादा ब्लंडर जो है यही होता है रिजन के आप पढ़ाई दो बहुत करते हैं लेकिन आपकी एकुरेसी कितनी है इस पर ध्यान नहीं देते हैं आप मिस्टेक्स जो कर रहे हैं आप उसको ऐसे ही सिली मिस्टेक्स को क्या करते हैं एक्जाम में सही कर लेंगे आपका पैटन क्या हो जाता है रही तो टेस्ट हो रहा है कोचिंग का टेस्ट है यहाँ पैपर बनाते हैं वहा accuracy के लिए आपको practice करना है कि क्छिप्र क्या है है और प्राक्टिस का तरीका क्या है मालेजी आपने दस question लगाया एक दिन में support आपको बताएंगे ज़्यादा question कितना लगाना suitable रहेगा दस question आपने लगा लिया और इसमें आपने हर variety के मतलब easy to easy to difficult ठीक है जो भी question लगाए आपने 10 question लगा लिया आप 10 question में से मालेजे आपके 6 question जो है correct थे ठीक है और 4 question जो है रांग हो गए तो आपने answer देखके मिला लिया और उसके बाद किताब को आपी बंद कर दिया और आपने फिर से अपना जो पढ़ रहे थे वैसे पढ़ना शुरू कर दिया यह आपको पता होगा क्योंकि आप तुक्के में जब answer लगाते हैं तो आपको पता होता है तुक्के में कौन से सही है इसको आपको detail में पढ़ना है और जो इस चार गलत है इनका भी detail analysis करना है खुद से इसकी गलत question की और जो question तुक्के में आपने सही किया ठीक है और इसमें से भी अगर बहुत important है जो बार-बार आपको गडबार हो रहा है बार-बार missing है तो उसका एक note बनाईए separate notes रखिए और उसमें आप उन points को लिखते जाए वो physics chemistry biology का एक ही copy में अलग-अलग बना लिजिए अलग-अलग कर लिजिए इसी तरीके से आप जो है ने accuracy बढ़ा सकते हैं और mistakes को reduce कर सकते हैं सोचे टॉप college में जाने के लिए आपकी accuracy बहुत हाई होनी चाहिए more than 90% 95% then only you can reach to that level clear है यह तरीका ओके सो यह अगर आप ऐसे करते आएंगे तब आपका जो न जो दरवाजा है medical college का without much hassle मतलब बहुत परिशानी और pressure के बिना बहुत जादा आपको टेंशन नहीं होगी no stress ठीक है no stress if you follow this strategy stress will not be there और आप ने medical college में ऐसे आला लेके ठीक है आला लेके इंदी में आला बोलते हैं ठीक है limit कैसे करना है कैसे focus रहना है और मोटिवेशन डाउन होगा तो उसके लिए मेरी वीडियो आती रहेंगी मतलब मैं बहुत ज्यादा आपको motivation ऐसे नहीं दिखाऊंगा कि मतलब पत्थर तोड़ते हुए यह करते हुए और कहां पर आप मिस्टेक कर रहे हैं मैं आपको बता द distance होती है दो पॉइंट के बीच में ठीक है यहां से आप चले एक पॉइंट से भी पॉइंट कोचना है तो minimum distance होता है डिस्प्लेस्मेंट होता है वेक्टर क्वान्टिटी आप इदर से इदर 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 घूम रहे हैं पता चला कप पहुंचेंगे पता नहीं ह को सकता है ना भी पहुंचें गायब हो जाएं ठीक है सो यह distance नहीं बढ़ानी है sorry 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 distance नहीं बढ़ानी आपको ठीक है आपको displacement पर वर्क करना है clear है clear है और यह strategy follow करेंगे तो इतना guarantee है कि आपको टेंशन और प्रेसर तो नहीं होगा क्योंकि यह पढ़ाई जो है पूरे साल क है at least एक साल और दो साल टाइम लेके चल रहे हैं तो दो साल की ठीक है और आपके पूरी के पूरी प्रेशन जो है एक्जाम के दो महीने पहले हो जानी चाहिए two month before वह हो जाएगा उसका भी कोई लोचा नहीं है और जब यह हो जाएगा सारा तो आपका हाँ पहुंचेंगे अगर यह तो फिर आपके पढ़ाई नहीं होगी इस बात को ध्यान नखी है अगर आपने टार्गेट ही सबसे लो लेवल के कॉलेज को कर लिया है अगर आपका टार्गेट ही बहुत लेवल का है ठीक है लोवेस्ट कॉलेज या आप सोच रहें कि चलो बाप के पास पैसा है पैरेंस के पैसा है या जमीन है बहुत सारा बेच बाच के हम प्राइबेट कॉलेज में चले जाएंगे वहां पचास लाग से लेके करोड तक फीज देंगे आराम से ठीक है वन सीयार और काम हो जाएगा ना बाबा वो क्यों क बेटे हैं एक आप नार्मल मिडिल क्लाइस जो नौकरी पेशा आदमी होता उसके बेटे बेटी हैं बेटे बेटी दोनों के केस में है ठीक है तो आप न यह कोसिस करिए आप यह मत सोची इस लीग में आप नहीं है आपके आपके ओवर आला आपकी पूरी जमापुझी है धर्दवार सब भी जाएगा ना तब भी आप प्राइवेट कॉलेज में नहीं पहुंच पाएंगे और एक बार अगर पढ़ लिए एक बार अगर पढ़ लिए धंग से तो आपकी कहानी जो है न वह एकदम से मस्त हो जाएगी मस्त बन जाएगी ठीक है तो आपका जो फोकस हमने बताया फोकस एंड टार्गेट है ठीक है यह बहुत जरूरी है कहां होना चाहिए समझे नहीं जितने टॉप क्लास की कॉलेज हैं इंडिया में अब दिली में मौलाणा आजाद है लेडी हर्डिंग है इसके अलामा भी है अगर आप इस टेट से बिलॉङ करते हैं डिपेंट हर इस स्टेट में एक दो कॉलेज तीन का कॉलेज जो है ना बढ़ियांबढ़ियां है आपको टार्गेट नहीं कॉलेज का क सब्सक्राइज सब्सक्राइब अगर करना है अगर कर रहे हैं तो बता ही दिया चुल मेने की किसान है第ish क सक के बैटे के थाउजन पर मंद सेली वाला परसन ठीक है आज के टाइम पे आज के टाइम पे अपने बच्चे को धंग से कोचिंग करवा रहा हो अगर और पढ़ाई करने के लिए सोच रहा हो ना तो बहुत सैक्रिफाइस करना पड़ता है इस बात को जान लीजिए तो सोचिए कि इसके चाहिए और आपका हाड वर्क है वह काम होना अपर दूसराओं के चक्र में ना पढ़ीये मैंने पीछे बताया कि आपको जो जो सिलेबस है वो एकदम क्लियर होना चाहिए ठीक है सिलेबस के साथ साथ जो आपके resources हैं वो clear होने चाहिए देखिए फिर से वापस चला गया resources जो है वो clear होने चाहिए ठीक है और उन resources पर आपकी जो particular strategy है उस पर stick रहना है बस this is the smart work smart work के साथ साथ आपको hard work करना है बाबा smart work के साथ साथ आपको hard work की करना है यह नहीं करेंगे न यह mandatory है और यह भी mandatory है smart work का मतलब यह नहीं होता है कि exam के चार दिन पहले हम वीडियो देखके काम चला लेंगे smart work का यह मतलब नहीं होता है कि आपको online वीडियो मिल गई है YouTube पर free की वीडियो या आपने online classes ले रही है तो फिर आपका काम होई से क्यावल हो जाएगा देखिए पैसिव लर्निंग छोड़िए ठीक है पैसिव लर्निंग छोड़ना है आपको पैसिव लर्निंग नहीं करनी है लर्निंग कौन सी करनी है एक्टिव एक्टिव में क्या होता है आपका engagement ज्यादा जरूरी है अदर्वाइज आप लोगों को नई spoon feeding कराई जा रहे हैं तो डूनाट डूनाट बिलीब इन ड़िए spoon feeding ठीक है एक हम इसके आगे वाली वीडियो में उसके ऊपर भी पूरी चर्चा करेंगे आप spoon feeding पर बिलीब मत करिए जितनी चीजे मैंने बताई है यह पीछे का हमने सब बताया है कैसे कैसे चीजे करनी है क्या क्या करना है ठीक है बेस्ट मैक्सिमाइज एकुरसी कैसे मैक्सिमाइज की जाएगी और यह वाला प्लान जो हमने बोला कि इसको कैसे फालो करना यह प्लान बहुत ब्यातरीन प्लान है इसको आप मिस्मत करिएगा इसको नहीं बहुत अच्छे तरीके से आपको फॉलो करना थाउं इस पॉलो ढूर यह फार्मूला हमेशा काम करेगा आपके लिए हमेशा आपका जो भी स्ट्रॉंग और बीक सब्जेक्ट हो तीनों सब्जेक्ट का यह बता दिया और यह जब काम करने लगे तो आपको इधर उधर नहीं सोचना है तो आज की वीडियो को इतना ही रखते हैं आप चीजों को देखिए समझे और पढ़ना शुरू करिए ठीक है टाइम वेस्ट करने से कोई फायदा नहीं है ठीक है अगली वीडियो में अगली वीडियो में रोल के लिखुत दीक्ते 15 करने को सिस्कार यह द्याइंग से करने बत आपको वस एक चीज़ करने जैस वालो ऑनल झाल झाल